केंद्री ग्रीमंत्री राजनाथ सिंग ने गुरुवार को लोग सबा में कश्मीर के हालात बाजवाब देते हुए पाकिस्तान को जम कर लताडा उन्होंने कहा कश्मीर में हालात बिगडने के लिए हमारे पडोसी देश का हाथ है भारत में होने वाले आतंगवादी घटनाओं के लिए पाकिस्तान जिम्मेदार है क्रीमंत्री ने कहा कि आतंग की बुरहान वानी के मारे जाने के बाद कश्मीर में हुई हिंसा से वो दुखी है पीम नरिंद्र मोदी भी आहत है उन्होंने कहा विदेश तोरे से लोटने के बाद पीम मोदी ने सबसे पहली बैठा कश्मीर के हालात पर की थी वहां किस्तिती के बारे में जानकारी ली थी उन्होंने कहा कि कश्मीर के कुछ नोजवानों को कुछ लोगों ने बरगलाने की कोशिश की है वाके युवाव की देश भक्ती पर कोई संधे करने की बात नहीं है कश्मीर भारत का मुकुट है उत्यप्रदेश की सियासत में भामन और राजपूत के साथ मुस्लिम समिकरन का दाव लगा रही कॉंग्रेस और अब एक कदम और आगे बढ़ानी की तयारी में है तूत्रों के मताबिक अपने समिकरन के लिहाद से चेहरे चुनने के बाद पार्टी हर धर्म के पिछरे सवर्णों को दस पीसद के लिए आरक्षन का प्रस्ताव रखने का मन बना रही है खास बात यह है कि हर धर्म के जरिये गरीब मुस्लिमों को इसमें शामिल किया जाएगा साफ है कि कॉंग्रेस अपने समिकरन को हर कीमत पर मजबूत करना चाती है यूपी कॉंग्रेस की नई टीम ने सिलसले में राहूल उप्रेंका की सामने ये प्रस्ताव दिया जिस पर दोनों ने सैध्धान्तिक सैमती दी है भविशे में इसको पार्टी अपने गोशना पत्र में शामिल करेगी पार्टी को लगता है कि इसके जरी वो हिंदू और मुस्लिम वर्ग के सवन नोजवानों को अपने पाले में खीच सकती है गुजरात के उना में दलित समुदाई के यूकों की बेरहमी से पिटाई की घटना की खिलाफ फिरोध परदेशन थमने का नाम ही नहीं ले रहा समुचे राजव में कई जगों से हिंसा और आगजनी की खबरों के बीच साथ और यूकों ने कल आत्मत्या करने की कोशिश की जिससे राजव में स्कती और बिगड़ गई शांती की कोशिशों के बीच राजनिती भी जोरो पर है कौंग्रिस उपादक्ष राहूल गांदी पिटाई के शिकार दलितों से मुलाकात की है उनक के सामधियाल गाउ में दलितियूकों की पिटाई के 11 जुलाई के वीडियो को लेकर गुजरात में हंगामा बढ़ता जा रहा है राजकोर्ट पोरबंदर बोतर रोगिर सोमनाज दिलों में आत्मत्या की कोशिश की घटनाई सामने आई है राजकोर्ट जिले के दोराजी शेहर में आज तीन दलितियोकों ने किसी जहरीले पेपदात का सेवन किया जिसके बाद उने पास के एक अस्पताल ले जाया गया बिहार के मुख्य MTV Index कुमार के ग्रीज जिले नालंदा में घर की चत पर पाकिस्तान का जंड़ा ले राया गया मिली जानकारी के मुताबी घर की चत पर बुद्वार की देरा से पाकिस्तान का जंड़ा ले राते होई देखा गया इसके बाद आज सुबह सूचना पर पहुंची पुलिस ने घर की छट से पाकिस्तानी छंड़े को हटा दिया है मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक मामला बिहार शरीफ शहर के बॉर्ड नमबर चतिस के जौमा मस्जिद के पास खरादी मुहले का है जहां एक गर की छट पर खुले आम पाकिस्तानी जंड़ा लराय जाने के बाद से इस्ताने लोगों में खासा आक्रोच है इस्ताने लोगों इसकी सूचना आज सुबह पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस ने पाकिस्तानी जंड़े को घर्ज की छट से हटा दिया है फिलार पूरी इलाके में स्थित तनावपून बनी हुई है टीवी अक्टेस पतुषा बनाजी सुसाइड मामले में मुंबई पुलिस में चार्ज शीट दाखिल कर दिया है पुलिस ने इसमें प्रतुषा के बॉर्फरेंड राहूल राज सिंग को आत्मत्या के लिए उकसाने उत्पीडन और धंकी का दोशी फेराया है पुलिस ने एक हजार पेज़ की चार्ज शीट फाइल की है आई पीसी के स्रक्षन 306 और 504 के तहट केस दर्ज किया गया था पुलिस राहूल राज से कई बार इस मामले में पूछ ताच कर चुकी है इससे पहले प्रतुषा के दोस्तों रे दावा किया था कि उनके बॉल्फरेंड राहूल राज सिंग ने धोका दिया था वो साजरिक जगोर पार्टियों में उन पर हाथ भी उठाया करता था बीस्पी प्रमुक मायावती के खिलाफ आफती जनक टिकपणी करने वाले नेता दया शंकर के खिलाफ एफाईया दर्ज होने के बाद पुलिस उनकी तलाश में जुट गई है लखनो पुलिस के सरबाग इस्तित उनका दिकारिक आवास पहुची लेकिन वो वहाँ नहीं मिले उधर दया शंकर सिंग की तलाश में बलिया पुलिस भी जुटी हुई है गुरू आर सुबै पुलिस बलिया इस्तित उनका आवास में पहुची लेकिन वो वहाँ भी नहीं मिले दया शंकर के खिलाफ लखनों में एफाईया दर्ज कराई गई है दयाशंकर के बयान पर आपती जताते होई बीएस-पी कारेकरता बीजे-पी नेता के खिलाफ सड़क पर उतर कर विरोध पदर्शन कर रहे हैं लखनों के हजरत गंजु में गुरुआर सुबह भारी संख्या में बीएस प्री कारेकरताओं ने बीजेपी और दयाशंकर के खिलाफ नारे लगा कर विरोध जताया बीएस पी और टीमसी ने राजे सभा में मायावत्री के खिलाफ यूपी बीजेपी के उपाध्यक्ष दयाशंकर के बयान को लेकर चर्चा के लिए नोटिस दिया है टीमसी नेता डेले को ब्राइन ने दयाशंकर सिंग को ग्रफतार करने की मांगी है इस मुद्धे पर बुद्वार को भी सदन में जम कर हंगामा हुआ था गुरुआल को बीजेपी समिट तो उपक्षी दल यूपी बीजेपी के उपाध्यक्ष दयाशंकर सिंग के बयान पर सरकार को घेर सकती है अब बीजेपी कैसे उपक्ष का सामना करती है यह देखने वाली बात होगी दरसल बुद्वार को राज्जे सवा में समुचे उपक्ष ने वीजेपी नेता दयाशंकर को ग्रफतार करने के साथ निंदा प्रस्ताव लानी की मांगी थी जिसे वीजेपी दलितों के मुद्दे पर अपने नेता के बयान के बाद बैक फुट पर आ गई थी जमुकश्मीर में भड़की इंसा और जारी गतिरोद के बीच मुख्यमंत्री मैबुबा मुफ्ती ने गुरुवार को सरवदलिय बैठक बुलाई है बैठक में नैशनल कॉंप्रेंस को छोड़कर बाकी पार्टियों के नेता पहुंचे है नैशनल कॉंप्रेंस ने बैठका बहिशकार किया है सियम मुफ्ती ने राज्यों में शांती बहाली पर चर्चा के लिए सभी पार्टियों के नेताओं को बुलाया है आतंकी बुर्हानवानी की मोत के बाद राज्यों में हालात बिगड़ गई है लगातार हो रहे विरोध परदशनों हिंसक जड़कों की विज़े से काई लाकों में बीते 12 दिनों से कर्फ्यू लागू है बता दे की कश्मीर घाटी में भड़की हिंसा में अब तक कम से कम 44 लोगों की मोत हो चुकी है जब की 2000 से ज्यादा लोग घायर हुए है साथी 16 सो से ज्यादा सुरक्षा कर्मी भी जखनी हुए है बिजली में एक वर्फी बिजली का मुद्ध गहराने लगा है राजदानी के लगबग दोती हाई इससे में बिजली वितरन का जिम्मा संभालने वाली प्राइवेट कमपनी B.S.E.S. के करमचारियों के एक बड़ा खेमा हरताल पर चला गया है ऐसे में कई लाकों में घंटों बिजली गुल रहने से उमस और गर्मी में लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा करमचारियों में ज्यादातर अरताल पर वो रहे जिनके जिम्मे रख रखाओ की जिम्मेदारी होती है इसलिए जहां एक बड़ा बिजली चली गई महां दुवारा जूडी ही नहीं करमचारियों के मांग अपनी नोकरी को पक्की करने की है क्योंकि अब तक B.S.E.S. ज्यादातर कोंटक्ट के करमचारियों से ही काम चलाता है इसके अलावा बेतन बढ़ाना और फिल्ड में काम करें लोगों को आने जाने के लिए पैट्रोल देने जैसी मांग भी शामिल है दूबई में अमरिटसर आई स्पाइस जेट के फ्लाइट में गुरुआर को संदिक्द बैग मिलने से संसनी फैल गई फ्लाइट में संदिक्द बैग मिलने की सूचना पर अमरिटसर एरपोर्ट पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है सुत्रों के मताबिक फ्लाइट को शहर के भारी इलाके में ले जाया गया जहां संदिक बैक की जाच की जा रही है अतिहाद के तोर पर सुरक्षर ववस्ता कड़ी की गई है अब तक स्पाइस जेट के और से संबन में कोई बयान जारी नहीं किया गया है मामले की जाच जारी है चार हपते की गरववती महिला जो रेव पीडिता भी है के गरवपात कानून को चिनोती देने संभन्दी आचिका पर सुप्रिम कोट ने के इंद्रे सरकार और महाराश्रे सरकार को नोटिस जारी किया है एसी ने दोनों सरकारों से इस मामले में कल तक जवाब देने को कहा है एक गरववती रेव पीडिता की जान खत्रे में है देश के गरवपात कानून के करण वो 24 हपते के गरव को नहीं गिरा पा रही है जबकि बच्चों का ऐसा रोग है जिसमें बच्चे के भी बच्चने की संभावना नहीं है अब सुप्रिम कोर्ट इस मामले की ततकाल सुनवाई करने को राज ही हो गया है और आज इस पर सुनवाई हुई रेव पिडिता ने कानूनी तोर पर 24 हपते के अपने गरव में पल रेव बच्चों को गिराने याने गरव पात कहनूमती के लिए सुप्रिम कोर्ट में आचिका दायर की भारते कानून उस महिला को उसकी जाधत नहीं देता देश भर के रेलवे स्टेशनों को एरपोर्ट की तर्ज पर डवलप करने के सपने को पूरा करने के काम में दूसरे देशों की मदद लेने की रेलवे की कोशिश रंग लाती दिख रही है रेल मंत्राले चीन, बेल्जियम, फ्रांस और जर्मनी के साथ रेल्वे स्टेशनों को विक्सित करने के मस्ले पर बातचित कर रहा है I.R.S.D.C. के साथ मिलकर चाइना रेल्वे कंस्ट्रक्शन, इंजिनियरिंग ग्रूप न्यू भुनेश्वर रेल्वे स्टेशन और बयपन हली रेल्वे स्टेशन को डवलप करेगा भारतिय रेल्वे बेल्वे बेल्जियम के साथ स्टेशनों की जमीन और एयर स्पेस को डवलप करने को लेकर बातचित कर रही है बेल्जियम के साथ भारतिय रेलवे जॉइंट वेंचेर कंपनी बना कर बुम्बई सेंट्रेल, जॉम्मू, जैपूर और बारनसी रेलवे स्टेशनों को कमर्शियल तरीके से विक्सित करेगी पिल्म जगत में कभी अपिने का जल्वा भी खेरने वाली मम्ता कुलकरणी ने अपने उपल लगे ड्रक्स डैकेट के आरोपों से इंकार किया है उन्हें अपने पूरुष मित्र विक्की गोस्वामी को निर्दोष बताया मम्ता फिलाल केन्या में है उन्होंने कहा कि वो भारत से भाग नहीं रही है बॉलिवुड पर 90 के दशक में अपनी धाग जमाने वाली मम्ता ने कहा उन्हें ड्रग से नफरत है मम्ता ने कहा कि उन्हें मालूम है कि विकी कोई गलत काम नहीं कर सकता है और अगर वो ऐसा करेगा तो वो उसे और खुद को मार देंगी उन्होंने कहा कि मुंबई पुलिस ने गलत लड़की पर इल्जाम लगाया है उन्होंने कहा मेरा सच मैं जानती हूँ मुझे और किसी की जरूरत नहीं है आतंग की संगटन ISIS सीरिया इराक और अफगारिस्तान की तज़ पर भारत में भी पैन इंडिया मोडियूल तयार करने की कोशिश में है AIA की चार्जशीट में इस बात का खुलासा हुआ कि सीरिया में बैठा हुआ शफी अम्मार उस यूसुफ अलहिंदी पूरे देश में अलग-अलग मोडियूल को ओपरेट कर रहा है इतना ही नहीं शफी इस देश में AIA का आतंक फिलाने के लिए नकसलियों से संपर्क साधा था ताकि नकसलियों की मोडस ओपरेंडी को समझ कर उसका इस्तमाल कर सके शफी ने AIA के पैन इंडिया मोडिय के लिए नकसलियों को हतियार भी खरिदने की योजना बनाई थी NIA की चार्जशीर्ट में इस बात का भी खुलासा है कि शफी अर्मार हिंदुस्तान में विखिलाफत के हिसाब से शूरा कॉंसिल तयार कर रहा था आतंकी संगठन AIA का गड़ बना चुके बंगलादेश से 270 लोग लापता है अधिकार ने आशंका जताई है कि लापता लोग AIA से जुड़ सकते हैं सुत्रों के मुताबिक अगर ये आशंका सही साबित हुई तो बंगलादेश में बड़े आतंकी हमले का खत्रा बढ़ जाएगा लापता लोगों में ज्यादा तर यूवा हैं बंगलादेश की पुलिस लापता लोगों की तलाश शुरू कर दी है देश की सुरक्षा बल रैपिड एक्शन बटालियन के प्रौक्ता ने कल बताया कि इन यूवकों की तलाश आतंकवादी हमले की गटना के बाद आतंकवादियों के विरुद शुरू किये गए अभिया की जा रही है उन्होंने बताया कि जिन लापता यूपों की तलाश की जा रही है उनमें से कई यूवक सेवारत और आवकाश ग्रहन कर चुके सेनक अधिकारियों प्रशास्निक अधिकारियों और व्यवसाईयों के बेटे हैं